शिक्षा शिक्षा जो है हमारा मौलिक अधिकार है, लेकिन मौजूदा समय में जिस तरह से शिक्षा का बाजारीकरण हो गया है, जो गरीब तबके के बच्चे हैं उनके लिए स्कूल जाना और अच्छी शिक्षा प्राप्त करना बहुत मुश्किल भरा हो गया। ये बात दीगर है कि समय समय पे जो प्रदेश सरकार है या केंद्र सरकार है, शिक्षा को लेकर तमाम योजनाएं चलाते हैं, लेकिन प्राइमरी स्कूलों की स्थिति से ना हम बेखबर है ना आप बेखबर है। इधर फ्री शिक्षा फ्री शिक्षा को लेकर एक शोर चल रहा है। तो आज हम फ्री शिक्षा R T E right to education, जो शिक्षा का अधिकार है, उसके बारे में आज हम जानने की कोशिश करेंगे। पर्टिकुलर राइट टू एजुकेशन, इसकी ताकत, इसका अधिकार क्या है और इस चीज़ को लेकर अब तक सैकड़ों बच्चों को एडमिशन दिलाने वाले वरिष्ठ अधिवक्ता मनोज राय हंस जी से भी बात करेंगे। सबसे पहले मनोज राय हंस जी से मेरा सवाल ये है कि ये आर टी एक्ट है क्या, इसको आपने कैसे लागू करवाया, क्या-क्या विसंगतियाँ आई थी?
देखिए, इस पर काम करने का जब मैं शुरुआत किया तो मुझे दुष्यंत जी की कविता याद आई। उसमें कविता की ये लाइन थी कि कौन कहता है कि आसमां में सुराख नहीं हो सकता, तब ए, ए, एक पत्थर तो तबीयत से उछालो यारो। और हमारे अटल जी ने भी कहा था कि कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। मेरे दिमाग में जब ये विचार आया था उस समय कि प्राइवेट स्कूलों पे पूरी तरह से उत्तर प्रदेश या पूरे भारतवर्ष की शिक्षा व्यवस्था मतलब प्राइवेट स्कूलों पे ही आश्रित हो चुकी है। सरकारी स्कूल लगभग मृत्यु को प्राप्त कर चुके हैं। मैं ये नहीं कहता हूँ कि सरकारी स्कूल जिंदा नहीं है, वहाँ अध्यापक नहीं है, अध्यापक हैं, वहाँ तनख्वाह जाता है, काफ़ी सरकार खर्च करती है, लेकिन बेकार हैं स्कूल, वहाँ कोई पढ़ने नहीं जाता। वहाँ कागज़ों पे नाम होता है और बच्चों को भोजन खिलाने पे कुछ लोग पैसा कमाने के लिए वहाँ बैठे हुए हैं। सारी की सारी शिक्षा व्यवस्था प्राइवेट स्कूलों पे जाके आश्रित हो गई है। ऐसे में मैंने सोचा कि प्राइवेट विद्यालयों में पढ़ाने के लिए बहुत सारे पैसे खर्च करने पड़ते हैं, बहुत महंगी किताबें आती हैं, बहुत बड़े-बड़े विद्यालय हैं जहां लाखों की फीस है। ऐसी स्थिति में एक रिक्शे वाले का बच्चा, एक खोमचे वाले का बच्चा, एक ऐसे व्यक्ति का जो बेरोज़गार हो, शादी कर लिया, उसके बच्चे पैदा हो गए, ऐसे लोगों के बच्चे उन प्राइवेट विद्यालयों में कैसे पढ़ें, ऐसा अफोर्ड कर नहीं सकते। तो ये विचार उत्पन्न हुआ कि क्यों ना प्राइवेट स्कूलों में ही सरकार से मांग किया जाए कि प्राइवेट स्कूलों में गरीबों को पढ़ने के लिए कोई व्यवस्था किया जाए जो निःशुल्क हो।
इस पर हम लोगों ने उन्नीस सौ निन्यानवे से काम करना शुरू किया। काम करने का तरीका यही था कि हम लोगों ने शासन प्रशासन यहाँ से लेके और दिल्ली सरकार तक हम लोगों ने कई आवेदन अपने और अपने मित्रों के माध्यम से हम लोगों ने दिलवाया, हाईकोर्ट सुप्रीम कोर्ट को भी दिलवाया। सुप्रीम कोर्ट को कहीं से बात लग गई, हो सकता है मेरे ही किसी आवेदन से लग गई हो या हो सकता है मेरे जैसे और भी लोग हों जो देश भर से आवेदन कर रहे हों। सुप्रीम कोर्ट ने ऐसी इच्छा जाहिर की सरकार के, भारत सरकार के पास कि प्राइवेट विद्यालयों में 25% सीट पर गरीबों को पढ़ाने का रिजर्वेशन होना चाहिए और सरकार इस पर नियम बनाए। तो उस समय मुझे याद है 2009 में मनमोहन सिंह की सरकार थी और मनमोहन सिंह की सरकार के द्वारा राइट टू एजुकेशन 2009, 2009 में चूंकि बना इसलिए 2009 इसका नाम पड़ा। राइट टू एजुकेशन यानी अनिवार्य एवं बाल शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 बनाया गया। यह एक एक्ट है, एक अधिनियम है, इसकी एक किताब है, उसमें तमाम सारे सेक्शन हैं, कैसे होगा क्या होगा सब भारत सरकार के द्वारा संसद के द्वारा बनाया गया और बना करके उसको लागू कर दिया गया। नियम तो बन गया, लेकिन नियम बनने के बाद जो परेशानियां आईं कि नियम लागू नहीं हो पा रहा था। नियम में एक आर्टिकल ऐसी थी जिसमें ये प्रावधान था कि अगर किसी प्राइवेट विद्यालय में हम आवेदन करने जा रहे हैं आरटीई एक्ट 2009 के तहत, तो उस प्राइवेट विद्यालय के एक किलोमीटर के रेडियस में अगर कोई सरकारी विद्यालय है तो जब तक उसकी सीट भरेगी नहीं तब तक प्राइवेट विद्यालय में ये नियम लागू नहीं होगा। तो इसलिए 2009 से 2014-15 तक यह आरटीई एक्ट 2009 बन तो गया लेकिन लागू नहीं हुआ, धरातल में भारतवर्ष में कहीं लागू नहीं हुआ। और हम लोग 2009 से लेकर 2014-15 तक सरकार से इस एक्ट को, इस एक्ट से उस नियम को, उस क्लास को हटवाने के लिए हम लोग प्रयासरत थे। ये 2014-15 में लगभग सरकार के द्वारा ये समझा गया कि प्राइवेट सरकारी स्कूलों में कभी तो सीट फुल होगी नहीं और न सीट फुल होगी और न ये नियम लागू होगा, तो या तो इस नियम को भंग कर दिया जाए या तो इस नियम से इस एक्ट को, इस प्रावधान को हटा दिया जाए। अब प्रावधान हटने के बाद 2015-16 में इस नियम को लागू कराने में बहुत सारी परेशानियां आई। अधिकारी पहले ही वाला नियम जानते थे, जब भी उनके पास कोई आवेदन लेके जाइए तो वो कहते थे नहीं नहीं ये तो लागू नहीं होगा, इसमें ये प्रावधान है, जब तक सीट भरेगी नहीं तब तक लागू नहीं होगा। मैं दिखाया कि ये नियम हट चुका है, आप लागू करिए, लेकिन अधिकारी नहीं मानते थे। ये लागू कराने के लिए हम लोगों को प्रथम बार 15-16 या 16-17 का वित्तीय वर्ष होगा, जिसमें हम लोगों ने शहीद पार्क चौक में आमरण अनशन पे हम बैठे। हमारे साथ काफ़ी लोग आए, लेकिन लोग समझ नहीं पा रहे थे कि हम किस लिए आमरण अनशन पे बैठे हैं। आमरण अनशन हमारा आठवां दिन जा कर के अधिकारी तब हरकत में आए जब मेरी तबीयत खराब होने लगी, मेरी उंगलियां अपने आप मुड़ने लगी। तो लोगों के बीच में ये आक्रोश पैदा हुआ कि अगर कोई व्यक्ति मर जाएगा, तब शासन प्रशासन के लोग जागे और मेरे पास आए और मेरी बात ध्यान से सुने और मुझे लिखित रूप में दिया गया कि नहीं, आप आवेदन करवाइए, हम लागू करेंगे इसको। तो पहला आमरण अनशन में ये व्यवस्था हमने लागू करा दिया। फिर लागू कराने के बाद हमने उस साल एडमिशन कराया। फिर अगले साल दिक्कत आई, हमको सीट बहुत कम मिल रहे थे, किसी विद्यालय में दो सीट, किसी विद्यालय में तीन सीट, किसी विद्यालय में चार सीट। हमने कहा 25 परसेंट का मतलब पूरे विद्यालय के बच्चों की संख्या और उसका 25 परसेंट निकाला जाए तो बहुत होता है, हमको दो तीन चार सीट क्यों मिल रही है? तो सरकार के द्वारा बताया गया कि नहीं, कक्षा वन में जितनी सीट है उसका 25 परसेंट। हमने कहा चलिए यही मान लेते हैं। तो कक्षा वन में भी किसी विद्यालय में आज के डेट में 80 बच्चे से कम नहीं है, 40 बच्चे से कम नहीं है, तो हमको 25 परसेंट यानी 10 या 20 हमको सीट मिलनी चाहिए। तो फिर अगले साल हमको एक और आमरण अनशन करना पड़ा जो तीन दिन चला। उसमें सरकार के अधिकारियों से ये तय हुआ कि जो बड़ा विद्यालय होगा वहाँ आपको 20 सीट दिया जाएगा, छोटे विद्यालय में 10 सीट दिया जाएगा। तो यह एक व्यवस्था बन गई। और उसी में हमने अभिभावकों के लिए पैसा जो पाँच हज़ार रुपया प्रावधान उस एक्ट में था लेकिन नहीं दिया जा रहा था, और विद्यालय को पैंतालीस सौ रुपया प्रति छात्र देना था, वो भी नहीं दिया जा रहा था। तो दूसरे आमरण अनशन में वह भी मेरी मांग पूरी हुई। तब जाके ये व्यवस्था पूरी तरह से, यानी बच्चों का एडमिशन फ्री में उसको शिक्षा मिलेगा और कापी किताब खरीदने में वो अभिभावक कमज़ोर है, इसलिए सरकार के द्वारा पाँच हज़ार रुपया मिलेगा, जिससे वो कापी किताब अपना ड्रेस खरीद सकता है। और विद्यालय चूँकि निःशुल्क पढ़ा रहा है तो कुछ उसके जो सामान्य खर्चे हैं जो सरकार के द्वारा जो उसमें प्रावधान है, उसमें पैंतालीस सौ रुपया प्रति छात्र दिया जाने लगा, तब जा हो पाई।
तो मनोज जी, एक सवाल मेरा जो और है, अगर कोई अभिभावक अपने बच्चे को आरटीई के तहत एडमिशन कराना चाहे तो किन किन प्रक्रियाओं से उनको गुजरना होगा?
बहुत आसान प्रक्रिया है। आरटीई एक्ट के तहत अगर आप अपने बच्चे का प्रवेश कराना चाहते हैं तो पहले तो ये आप जान लीजिए कि आप आरटीई एक्ट में प्रवेश कराने के योग्य हैं या नहीं। पहली चीज़ आपको जानना ज़रूरी है। इसके लिए ये जानना ज़रूरी है कि आपकी आय ऐसी होनी चाहिए कि एक लाख से ज़्यादा न हो, जो प्रावधान कहता है। लेकिन उससे भी इतर आप आके जानिए कि जैसे अगर किसी बच्चे का माँ और बाप दोनों लोग सरकारी सर्विस में न हो, इनकम टैक्स पे न करते हों, चाहे वो किसी भी कास्ट से बिलोंग करते हों, तो वो सारे लोग अपने बच्चों का एडमिशन कराने के लिए योग्य होंगे। तो पहले तो योग्यता होगी कि कौन कराएगा। अब बच्चे की योग्यता जान लेते हैं कि बच्चा कैसा होना चाहिए। बच्चे की उम्र तीन से ऊपर और सात से नीचे होनी चाहिए। जिस वित्तीय वर्ष में मतलब प्रवेश वो कराना चाहता है, जैसे अगर अब 2023 में कराना चाहता है तो 1 अप्रैल 2023 को देखा जाएगा उस बच्चे की उम्र तीन साल से ऊपर होनी चाहिए और सात साल से नीचे। अब ये जान लेते हैं कि बच्चे का किन किन कक्षाओं में प्रवेश होगा। तो बच्चों का प्रवेश पूर्व प्राथमिक कक्षा यानी नर्सरी, एलकेजी, यूकेजी और प्राथमिक कक्षा यानी कक्षा वन, बस। तो नर्सरी, एलकेजी, यूकेजी और कक्षा वन, इन्हीं चार क्लासों में प्रवेश बच्चे का होगा। अब एक बार प्रवेश हो गया तो ये बच्चा उस उस विद्यालय में अगली कक्षा में जाता जाएगा। लेकिन अब उस बच्चे को प्रवेश के लिए क्या-क्या डॉक्यूमेंट देने पड़ेंगे उसके गार्जियन को, तो इसमें डॉक्यूमेंट मुख्य रूप से चार डॉक्यूमेंट की आवश्यकता है। बच्चे के माता का या पिता का किसी एक का आधार कार्ड, आय प्रमाण पत्र, आय प्रमाण पत्र एक लाख से कम होना चाहिए, और उसके बाद बैंक अकाउंट, और ये तीनों डॉक्यूमेंट पे एक पता होना चाहिए जिससे ये साबित हो कि आप इस पते के रहने वाले हैं। और चौथा डॉक्यूमेंट है मुख्य रूप से बच्चे का जन्म प्रमाण पत्र। अब बहुत गरीब लोग इसमें जब आएंगे तो जन्म प्रमाण पत्र बनवाना सबके लिए संभव नहीं है, तो सरकार ने उस एक्ट में व्यवस्था किया है कि अगर जन्म प्रमाण पत्र किसी बच्चे के पास नहीं है तो नोटरी एफिडेविट, जो कोर्ट से मात्र पचास साठ या सौ रुपये में बन जाता है, नोटरी एफिडेविट बना के उस पर गार्जियन घोषणा करेगा कि मेरे बच्चे का नाम ये है, मेरे बच्चे का जन्म इस डेट को हुआ है, मेरे बच्चे की उम्र ये है और इसके माता पिता का नाम ये है। उस लेटर की जिम्मेदारी जिलाधिकारी, जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी, जिला समन्वयक अधिकारी और खंड शिक्षा अधिकारी, ये चारों लोग उसके लिए जिम्मेदार हैं।
2009 से ये व्यवस्था लागू हुई है और हम 2023 में आ गया है, लेकिन हमें लगता है फिर भी अगर बलिया छोड़ दिया जाए तो अन्य जनपदों में, अन्य राज्यों में इसको लेकर कोई खास जागरूकता नहीं है। मुझे लगता है ये वीडियो देखने के बाद आप भी आरटीई के बारे में जान जाएंगे और उसके बाद जितने भी गरीब तबके के बच्चे हैं वो कभी अनपढ़ नहीं रहेंगे। इस पर क्या कहेंगे?
बिल्कुल, ये अगर कोई भी व्यक्ति जो मेरा ये वीडियो जो आप शूट कर रहे हैं इसको देखेगा, इसमें ये नहीं लगता है मुझे कि कोई ऐसा सवाल है जो मतलब अछूता रह गया है, जहाँ पे हम लोग नहीं पहुँच पाए हैं, या कोई चीज़ ऐसी है जो बतानी बाकी है जो गार्जियन न जान जान पाए या उसके लिए उसका आवेदन न हो पाए, ऐसा नहीं है। लगभग सारी बातें हमने बता दी। अब इसमें जो परेशानियां मेन आ रही हैं, जो मैंने आपको बताया कि परेशानी वही आ रही है कि अगर आरटीई पोर्टल पे वो विद्यालय अपलोड नहीं कराया है अपने आप को, तो आपको ऑनलाइन आवेदन भरने में दिक्कत होगी। बगल के विद्यालय, बगल के वार्ड और ग्राम पंचायत का विद्यालय भर रहे हैं, अधिकारी उसको मानने से इनकार कर रहे हैं, जबकि मैं इस पर लड़ाई लड़ा, इस पर भी मैंने एक बार क्रमिक अनशन किया कि वार्ड और ग्राम पंचायत का कोई नियम नहीं है। और मैंने महानिदेशक स्कूल शिक्षा से आरटीआई मांगा था, जिस आरटीआई में मैंने पांच बिंदुओं पे आरटीआई मांगा था इसी से संबंधित, जिसमें लिख के आ गया कि अगर आपके वार्ड में विद्यालय नहीं है, अगर आपके ग्राम पंचायत में विद्यालय नहीं है, तो आप पड़ोस के वार्ड और ग्राम पंचायत में अपना आवेदन कर सकते हैं। अगर आपके पड़ोस में भी नहीं है तो जो भी नज़दीकी आपका वार्ड और ग्राम पंचायत है वहाँ पे भी आप कर सकते हैं। तो ऐसा लिखित जनसूचना में मिल जाने के बाद मुझे तो नहीं लगता है कि वार्ड और ग्राम पंचायत का कोई नियम है, लेकिन आज भी अधिकारी इस बात के लिए तैयार नहीं है, जिसके लिए मैं अभी पाँच दिसंबर को जिलाधिकारी से मिला हूँ, जिस पर बात हुई है। मेरी तीन मुख्य मांगे हैं जहाँ पे सरकार के अधिकारी मुझसे टकरा रहे हैं। एक तो वो डिमांड जो चार वर्षों से योगी सरकार के द्वारा पैसा नहीं दिया जा रहा है, न अभिभावकों को न गार्जियन को, ये गलत बात है। प्रावधान में ये लिखा हुआ है, या तो सरकार मुझे ये लिख के दे दे कि अभिभावक को पाँच हज़ार रुपया नहीं दिया जाएगा और विद्यालय को पैंतालीस सौ रुपया प्रति छात्र नहीं दिया जाएगा, सरकार लिख के दे दे, फिर मैं सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट जाऊं। और दूसरी बात कि वार्ड और ग्राम पंचायत का अगर नियम है तो सरकार के अधिकारी जो बलिया जनपद में बैठे हैं या पूरे उत्तर प्रदेश में कहीं भी बैठे हों, वो मुझे वो नियम दिखा दें, वो शासनादेश दिखा दें कि अगर जिस वार्ड में आप पैदा हुए हैं उसी वार्ड में अगर विद्यालय होगा और आरटीई पोर्टल पर रजिस्टर होगा तभी आपको एडमिशन मिलेगा। ऐसा कोई नियम हो तो वो दिखा दें। बनाएंगे यह चार डॉक्यूमेंट, फिर से आप सुन लीजिए। बच्चे के पिता या माता दोनों में से किसी एक का आधार कार्ड, आय प्रमाण पत्र जो एक लाख से कम आय का हो, और बैंक अकाउंट, तीन चीज़, और बच्चे का जन्म प्रमाण पत्र। अगर गार्जियन के पास एक और एक मतलब डॉक्यूमेंट हो, जैसे जाति आपका बनता हो, तो आप जाति प्रमाण पत्र लगा सकते हैं, बाकी उसकी कोई मैंडेटरी वो नहीं है। मुख्य रूप से ये चार डॉक्यूमेंट आप लगाइए, आवेदन के साथ उसको लगा करके आपको भरना है। जब आप आवेदन करने जाएंगे तो वहाँ उस प्रोफार्मा पे एक फ़ोटोग्राफ लगाने की भी व्यवस्था है, तो दो फ़ोटो की ज़रूरत है और ये चार डॉक्यूमेंट की ज़रूरत है। पहले इसमें ऑफलाइन आवेदन हुआ करता था, अभी सरकार के द्वारा ऑनलाइन आवेदन कर दिया गया है। किसी भी साइबर कैफ़े पे जाइए, वहाँ से आपका ऑनलाइन आवेदन हो जाएगा।
आ, तो मनोज जी, अगर कोई अभिभावक स्कूल का चयन करना चाहे उसकी क्या प्रक्रिया है?
हाँ, स्कूल का चयन करने की प्रक्रिया देखिए, पहले जब ऑफलाइन था तो उस आवेदन में ही प्रोफार्मा में विद्यालयों का नाम लिखने के लिए जगह बनी थी। आप अपने नाम से, अपने पसंद से अपने विद्यालय का नाम चुन करके लिख लिया करते थे। अभी सरकार के द्वारा ऑनलाइन व्यवस्था कर दी गई है। तो ऑनलाइन व्यवस्था में क्या है कि जब आप साइबर कैफ़े पे अपना आवेदन करने जाएंगे ऑनलाइन तो उसमें आरटीई पोर्टल पे जाएंगे तो विद्यालयों की लिस्ट खुलेगी। जब आप अपने वार्ड का या अपने ग्राम पंचायत का नाम डालेंगे तो उसमें जो भी विद्यालय रजिस्टर्ड होंगे उनका नाम दिखेगा, उसी में से आपको सेलेक्ट कर लेना है। अब इसी में दिक्कत आ रही है। मान लीजिए मेरे वार्ड में कोई विद्यालय नहीं है तो नाम शो नहीं करेगा, विद्यालय है और रजिस्ट्रेशन नहीं कराया है तब भी नाम शो नहीं करेगा। तो अब ऑनलाइन आवेदन में दिक्कत आ रही है कि अगर अपलोड नहीं है वो विद्यालय आरटीई के पोर्टल पे तो वो शो नहीं करेगा, शो नहीं करेगा तो आप अपने आवेदन में उसको भर नहीं सकते, जिससे काफ़ी परेशानी आ रही है। लेकिन जहाँ पे अपलोड है वहाँ पे आपने ऑनलाइन आवेदन भर लिया, भरने के बाद आपको उसकी हार्ड कॉपी मिल जाती है। हार्ड कॉपी ले जाकर आप बीएसए ऑफिस जमा भी कर सकते हैं, नहीं भी कर सकते हैं, तो भी आपका वेरिफिकेशन होगा। वेरिफिकेशन के बाद आपका आवेदन लॉटरी के लिए जाएगा और लॉटरी उसकी निकाली जाएगी। उसमें अगर आपके बच्चे का नाम आता है, लॉटरी भी कंप्यूटर के माध्यम से निकाली जा रही है। पारदर्शी व्यवस्था उसमें हम लोगों ने मिलकर बलिया जनपद में बनाया है और यही व्यवस्था पूरे भारतवर्ष में लगभग लागू हो चुकी है। तो उसमें कंप्यूटर के द्वारा लॉटरी निकलेगी। लॉटरी में अगर आपका नाम आता है तो जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी द्वारा लेटर जारी किया जाएगा। सत्रह दूनी चौंतीस, तीन सौ चालीस, दो जीरो और बढ़ा दीजिए, चौंतीस हज़ार गरीबों के बच्चे जो हर साल उनका नामांकन हो सकता था, उनका नामांकन नहीं हो पा रहा है। हम जितने आवेदन बलिया में भरते हैं या किसी भी उत्तर प्रदेश के ज़िलों में भरा जाता है, काफ़ी आवेदन निरस्त कर दिए जाते हैं, क्योंकि विद्यालय में सीट नहीं है। क्योंकि विद्यालय 2000 की जगह पे मतलब मुश्किल से मान के चलिए 10 परसेंट विद्यालयों का रजिस्ट्रेशन कराया गया है, 90 परसेंट विद्यालय आज भी इससे बाहर हैं। तो उनमें हमने मांग किया है कि ऑफलाइन आवेदन की प्रक्रिया अपनाई जाए। अगर नहीं अपनाई जाती है, एक फरवरी को जिलाधिकारी बलिया के द्वारा मुझे बुलाया गया है इसी पर, अगर हमारी बात मानती हैं या सार्थक बहस होती है, उस पर पहल होती है तो ठीक है, अगर नहीं होगी तो लगता है इस बार फिर हमें कोई ना कोई अनशन, चाहे क्रमिक अनशन करना पड़े या आमरण अनशन करना पड़े, करना पड़ेगा, क्योंकि ये तीनों मांगें हम मनवाएंगे। नहीं तो इस तीनों मांग अगर नहीं पूरी हुई तो इस व्यवस्था में ऐसी दुर्व्यवस्था पैदा होगी कि ये व्यवस्था समाप्त होने के कगार पे पहुंच जाएगी।
अब मनोज राय हंस जी से हम ये भी जानने की कोशिश करेंगे, 2009 2023 14 सालों में इनकी मेहनत क्या रंग लाई है, कितने बच्चों का अब तक इनके द्वारा एडमिशन कराया जा चुका है।
जो भी आया, मैं किसी ऐसे उद्देश्य से काम नहीं कराया कि वोट के चश्मे से देख करके काम कराया जाए। मेरे पास जो भी आया, मऊ से आया, आजमगढ़ से आया, गोरखपुर से आया, गाजीपुर से आया, बलिया जनपद के सुदूर क्षेत्रों से, बेलथरा से, नगरा से, रसना से, बैरिया से, यहाँ तक कि बिहार से मुजफ्फरनगर या मुजफ्फरपुर उधर है ना कहीं, वहाँ से भी मेरे पास फ़ोन आते हैं। ये सोशल मीडिया आप लोगों की देन है। बड़े पेपर मेरी न्यूज़ नहीं निकाल पाते हैं, उनको कुछ परेशानी है, लेकिन सोशल मीडिया पे जो आप जैसे लोग हैं वो काफ़ी मेरी बात को ऐसा मतलब प्रसारित किए हैं कि पूरे भारतवर्ष के कोने कोने में लगभग ये बात पहुँच गई है। मुझे कई स्टेट से फ़ोन आते हैं और अपने स्टेट से कई ज़िलों से फ़ोन आते हैं जहाँ पे मैंने कई लोगों को खड़ा कर रखा है कि ये व्यवस्था है, उसका ये हैंडबिल है, उसका ये प्रोफार्मा है, उसका ये आवेदन पत्र है। मैंने उनके व्हाट्सएप पे भेज के, मैंने कोई भी व्यक्ति जो सामाजिक सेवा करने के लिए इच्छुक है, मैं उसको बोलता हूँ कि आप खड़ा होइए, ये काम करिए। कोई दिक्कत हो तो मुझे अन्य जनपदों में भ्रमण करने के लिए जाना भी पड़ता है। वहाँ का जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी अगर बात नहीं मानता है तो मैं जाके उसको समझाता हूँ और बात मनवाता हूँ। मऊ में एक बार मैं गया, जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी से मिला, उसके बाद मऊ में बलिया जैसी ही व्यवस्था लागू हो हो चुकी है और वहाँ भी काफ़ी एडमिशन हुए हैं। यहाँ पे आजमगढ़ में, बनारस में, अब तो हर जगह के लोग जागरूक हो गए हैं, हंस बहुत पैदा हो गए हैं, तो सारे जगह ये एडमिशन वहाँ के लोग करवा रहे हैं। ऐसा नहीं कि मुझे जाना पड़ रहा है, वहाँ कोई ना कोई ऐसा सामाजिक व्यक्ति है जो मेरी व्यवस्था को देख के, मुझसे बात करके, मुझे बुला करके वो सारी व्यवस्था जान गया है, वहाँ करा रहा है। हम लोगों के प्रयास से बलिया में केवल देखा जाए अगर, तो बलिया में लगभग पंद्रह हज़ार लोगों के बच्चे किसी न किसी प्राइवेट विद्यालय में जिनकी लाखों की फीस है, वहाँ पे फ्री में पढ़ते हैं। एक बर्तन मांजने वाली, एक लोगों के घरों में झाड़ू लगाने वाली, लोगों के घरों में खाना बनाने वाली, ठेला चलाने वाला व्यक्ति, फुटपाथ पे बैठ के मूंगफली बेचने वाला व्यक्ति, आप शहर में घूमकर निरीक्षण कीजिए, कई ऐसे लोग मिलेंगे जिनसे अगर बात करेंगे तो वो कहेंगे कि हाँ मेरा बच्चा सेंट थॉमस में पढ़ता है, हाँ मेरे मेरा बच्चा सेंट जेवियर में पढ़ पढ़ता है, हाँ मेरा बच्चा सनबीम स्कूल में पढ़ पढ़ता है। ऐसे बड़े बड़े स्कूलों में ऐसे गरीबों के बच्चे पढ़ने जा रहे हैं और देख करके जो उचित लगे वो व्यवस्था करें। अब तीसरी इसमें मांग जो मेरी थी ऑफलाइन आवेदन की। मैं ऑफलाइन आवेदन इसलिए नहीं मांग कर रहा हूँ कि ऑफलाइन आवेदन मुझे अपने मन से भरना है तो मैं कुछ भी भरूंगा या गलत करने के लिए। सब आप ऑनलाइन कर दीजिए, मुझे कोई दिक्कत नहीं। ऑफलाइन इसलिए मैं मांग रहा हूँ कि बलिया जनपद की स्थिति मैं केवल आपको बता रहा हूँ, इससे आप समझ लीजिएगा कि पूरे उत्तर प्रदेश की हालत क्या है। बलिया जनपद में 2000 प्राइवेट विद्यालय आज काम कर रहे हैं। 2000 प्राइवेट विद्यालय में तीन वर्षों से ऑनलाइन व्यवस्था लागू है और अभी कितने विद्यालय अपलोड किए गए हैं आरटी पोर्टल पे? मात्र 250 के आसपास। यानी अब समझिए 250 के आसपास विद्यालय अपलोड हैं।
बाकी विद्यालय लगभग साढ़े सत्रह सौ विद्यालय अभी भी आरटीई पोर्टल पे अपलोड नहीं है और उन विद्यालयों में हम आवेदन नहीं कर पा रहे हैं क्योंकि ऑनलाइन उन विद्यालयों का नाम शो नहीं करेगा। तो मेरी डिमांड यही है कि सरकार के अधिकारी यहाँ पे आप लोग बैठे हैं, जिलाधिकारी हों, जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी हों, तीन सालों से आप लोगों ने इन विद्यालयों को आरटीई पोर्टल पे अपलोड नहीं करा पाया। तो या तो इन सारे विद्यालयों की मान्यता रद्द कर दीजिए, जो प्रावधान हमारे आरटीई एक्ट 2009 में है। अगर मान्यता रद्द नहीं करते हैं तो आप अपने पावर का इस्तेमाल करिए और मार्च के पहले पहले सारे विद्यालयों को पोर्टल पे अपलोड कराने के लिए मजबूर करिए। अगर ऐसा नहीं कर पाते हैं और सारे विद्यालय अपलोड नहीं करा पाते हैं तो फिर इन विद्यालयों में किस विधि से आवेदन किया जाए मुझे बता दीजिए। वो एकमात्र ऑफलाइन ही होगा। तो ऑफलाइन आवेदन आमंत्रित करिए। अब विद्यालय जब जान जाएंगे कि ऑफलाइन आवेदन होगा ही तो वो पोर्टल पे अपने आप को रजिस्टर करा लेंगे, क्योंकि सरकार ने विद्यालयों को ही अधिकार दे रखा है कि आप अपने आप को आरटीई पोर्टल पे अपलोड कराएं। अब विद्यालय जान गया है कि अगर मैं अपलोड कराऊंगा तो मेरे विद्यालय में आरटीई एक्ट के बच्चे आने शुरू हो जाएंगे, तो इसलिए विद्यालय अपलोड नहीं करा रहे हैं। अब जब ऑफलाइन हम आवेदन भरेंगे तो जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी की जिम्मेदारी बढ़ जाएगी। मेरे ऑफलाइन आवेदन को तुम ऑनलाइन करो, उस विद्यालय को अपलोड करो, उनकी जिम्मेदारी बढ़ेगी। तीन साल में अगर सरकार के अधिकारी अपलोड नहीं करा पाए विद्यालयों को, तो इसका नुकसान हमारे गरीब अभिभावक क्यों उठाएं। साढ़े सत्रह सौ विद्यालय में सत्रह सौ विद्यालय ही आप मान लीजिए, तो सत्रह सौ विद्यालयों में बीस सीट ही ले लीजिए, तो सत्रह गुणे बीस करेंगे तो सत्रह दूनी चौंतीस, तीन सौ चालीस, दो जीरो और बढ़ा दीजिए, चौंतीस हजार गरीबों के बच्चे।
के तहत मनोज राय हंस जी द्वारा पंद्रह हज़ार बच्चों का एडमिशन सिर्फ बलिया जनपद में दिलाया जा चुका है। ये बात सभी जानते हैं कि अकेले चना भार नहीं फोड़ सकता है, लेकिन ये कोशिश मनोज राय हंस जी ने जो शुरू की थी, आज वो कोशिश एक मुहिम बन गई है। और जो गरीब के बच्चे हैं उनके बच्चे भी आज बढ़िया कान्वेंट स्कूलों में तालीम ले रहे हैं, शिक्षा अर्जित कर रहे हैं। तो मैं अब यही गुजारिश करूंगा कि आप लोग इस वीडियो को ज़रूर देखिए, हर बारीकी को जानिए और जानिए कि R T E right to education, शिक्षा का अधिकार क्या है, किस नियम के तहत आप भी अपने बच्चों को दाखिला करा सकते हैं। जैसा कि मनोज राय हंस जी से ये भी बात हुई, उन्होंने कहा कि जिनके माँ बाप, जिन बच्चों के माँ बाप मतलब अभिभावक सरकारी नौकरी करते हैं या इनकम टैक्स देते हैं, वो इस दायरे में नहीं आएंगे। लेकिन ये देश है गरीबों का देश है। भले ही हम कागजों में कह, कह दे कि हमारी गरीबी इतनी घट गई है ये वो, लेकिन ज़मीनी हकीकत क्या है आप लोग सब भली भांति जानते हैं। लोग पैसा के अभाव में शिक्षा अर्जित नहीं कर पाते। तो मैं चाहूँगा, मैं गुजारिश करूँगा।
एक और बात कहेंगे, हाँ, इसमें अब जैसे मैंने कहा, आवेदन आप करिए। आवेदन में क्या क्या लगेगा मैंने बता ही दिया है। आवेदन करने के बाद जब लेटर जारी होता है, लेटर लेकर अभिभावक विद्यालयों में जाते हैं तो वहाँ पे क्या करना है ये मैं नहीं बताया। वहाँ पे जो आवेदन आपने भरा है उसके साथ जो भी दस्तावेज जैसे आधार, आय, बैंक पासबुक और बच्चे का जन्म प्रमाण पत्र और फ़ोटो जो जो लगाया है उसका एक फ़ोटोकॉपी कराइए और वही ले जा कर के विद्यालय में जमा करना है और जो लेटर जारी हुआ है वो लेटर उसके ऊपर लगा देना है। ये चीज़ें विद्यालय में आप जमा करेंगे, विद्यालय आपका प्रवेश लेगा। जो सामान्य विद्यालय जो होगा, जो पढ़ा लिखा विद्यालय होगा वो एडमिशन ले लेगा और जो विद्यालय कुछ थोड़ा सा मतलब पैसे वाले लोगों के हैं वो थोड़ा परेशान करते हैं अभिभावकों को। तो इसमें मैं अभिभावकों से निवेदन कर करूँगा कि ये भारतीय संविधान द्वारा प्रदत्त अधिकार है। अगर कोई विद्यालय आपको बार बार दौड़ा रहा है, आपका एडमिशन नहीं ले रहा है या आपको इस तरह से वो परेशान कर रहा है कि आप अपना लेटर और अपना कागज़ लेके थक हार के घर बैठ जाएं, तो आप लोगों से नम्र निवेदन है कि आप घर न बैठें। आप जहाँ के भी हों, पूरे उत्तर प्रदेश की मैं बात कर रहा हूँ या पूरे भारतवर्ष की भी मैं, मैं बात कर रहा हूँ।
मैं ये कहना चाहूँगा कि मिंटू के पिताजी जो है वो नगर पालिका के बाबू है और बहुत बढ़िया कान्वेंट स्कूल में पढ़ते हैं। वहीं पे मिंटू का दोस्त जो चिंटू है, बेचारा उसके पिताजी ठेला खोमचा लगा के किसी तरह पेट पालते हैं। मिंटू तो जाता है कान्वेंट स्कूल में, लेकिन चिंटू नहीं जा पाता है। लेकिन चिंटू के पिताजी, चिंटू के अभिभावक इस वीडियो को अगर देख लेंगे तो आपके बच्चे भी मिंटू के साथ सेम स्कूल ड्रेस में, सेम स्कूल में, सेम कक्षा में, सेम बेंच में बैठ के शिक्षा अर्जित करने का काम करेंगे। मैं अंतिम में मनोज राय हंस जी से ये गुजारिश करूंगा कि आप अभिभावकों को कुछ अपील कीजिए।
देखिए, अभिभावकों से मेरी अपील है कि आप अपने अधिकार का प्रयोग करें। देखिए, जो व्यक्ति अपने अधिकार का उपयोग नहीं कर सकता, उपभोग नहीं कर सकता, वो व्यक्ति मेरी नज़र में वो उसका जन्म लेना इस धरती पे बेकार है। अगर आप अपने बच्चे के लिए अपने घरों से बाहर निकल के लड़ाई लेने का काम नहीं करेंगे तो आपका जीना बेकार है। मैंने तो सबके बच्चों के लिए जो भी हो सका मैं लड़ा और अभी भी मैं खड़ा हूँ। सारे विद्यालय मेरे खिलाफ हैं, इसके बावजूद भी मैं आपके लिए, मैं बलिया कचहरी में हूँ, जनपद या पूरे उत्तर प्रदेश की कचहरी में मैं एक वकील तो काम कर नहीं सकता, लेकिन बलिया में जो भी अभिभावक मेरे पास आते हैं ऐसी समस्या लेके, यहाँ पे लगभग दर्जनों मुकदमे हमने कर रखा है और उन विद्यालयों को एक न एक दिन झुकना पड़ रहा है और झुक रहे हैं, आके बच्चों का एडमिशन ले रहे हैं, माफ़ी मांग रहे हैं और कर रहे हैं। तो आप इसको समझिए, जब मैं ऐसा करवा सकता हूँ, मैं एक व्यक्ति हूँ, मेरे पास दो ही हाथ है ना, दो ही पैर हैं, दो ही आंखें हैं, आपके पास भी ये सारी चीज़ें हैं, आप क्यों नहीं? आपको बस स्टैंड तो करना है। अगर इत-, इतना तो पढ़े लिखे हैं कि किसी अधिकारी के पास आवेदन कर सकें, वो आवेदन लेकर आपको जाना है। कहीं दिक्कत हो तो बलिया में मैं हूँ, बाकी जगह कहीं ना कहीं अधिवक्ता तो मिलेंगे ही। अधिवक्ता नहीं मिलते हैं तो आवेदन तो आप करिए, मुझसे फ़ोन पे कभी भी संपर्क कर सकते हैं, जहाँ से जो भी कानूनी राय होगी मैं आपको दूंगा। लेकिन इसमें न्यायालय में जाने की ज़रूरत नहीं है। विद्यालय पे आप दबाव बनाएंगे, अधिकारी के यहाँ आवेदन देंगे, वहीं से आपका काम हो हो जाएगा। अभी चूँकि नई नई व्यवस्था है, <clears throat> विद्यालय ये समझ रहे हैं कि मैं थोड़ा दस बार आपको लौटा दूंगा, आप परेशान होकर घर बैठ जाएंगे।